Class ninth chapter number five है Introduction To Euclid's Geometry. तो देखो इंट्रोडक्शन तो आप जानते हो, परिचय देना टू यूक्लाइड। यूक्लाइड एक, यूक्लाइड नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने हमारे पास ज्योमेट्री का कुछ इंट्रोडक्शन दिया। ज्योमेट्री क्या होता है इसके बारे में पढ़ना हमें। तो यूक्लाइड नाम का क्या था, एक साइंटिस्ट था। द वर्ड ज्योमेट्री, ज्योमेट्री जो वर्ड है कम्स फ्रॉम द ग्रीक, ये ग्रीक भाषा का एक वर्ड है जिसमें जियो, जियो का जो मीनिंग है द अर्थ, जियो का मीनिंग है अर्थ से, जियो मतलब अर्थ हमारी जो धरती है भूमि है उससे है। मेट्रियन का मतलब होता है मीनिंग टू मेजर, तो मेट्रियन का मीनिंग है टू मेजर। अगर हम बात करें पूरा ज्योमेट्री वर्ड का, तो जमी भूमि को मापने वाला यंत्र, मापने वाला यंत्र, इसका नाम, ये कंप्लीट ज्योमेट्री का मतलब क्या बनता है, जैसे भूमि को मापने वाला यंत्र, कोई तो स्केल का यूज करता है, कोई अगर आपने मिस्त्री वगैरह देखे हों तो वो एक बड़ा सा एक फित्ता लेके रखते हैं तो उससे भूमि को मापते हैं। तो भूमि को मापने के अलग-अलग पैमाने हैं, लेकिन यूक्लाइड के, यूक्लाइड ने क्या बताया इसके बारे में, इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। वैसे धरती को मापने के लिए तो अलग-अलग तरीके होते हैं, लेकिन यूक्लाइड के तरीके से हम करते हैं इसको। आगे है, यूक्लाइड ने कुछ डेफिनेशन दी है, यूक्लाइड ने कुछ डेफिनेशन दी है। तो डेफिनेशन क्या है, तो देखो ए पॉइंट, एक पॉइंट जो होता है, जैसे अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट लिख दूँ, ये वाला एक पॉइंट हो गया, is that which has no part, उसका कोई हिस्सा नहीं होता। इस पॉइंट का कोई हिस्सा नहीं है कि ना तो ये इस तरफ है इस तरफ, ये कोई हिस्सा, इसका कोई हिस्सा नहीं है। जैसे ये पॉइंट है इसका कोई हिस्सा नहीं है। तो ये बताया इसने पॉइंट के बारे में, point is that which has no part, जिसका कोई हिस्सा नहीं होता। ए लाइन, लाइन के बारे में क्या बताया है, इज ब्रेथलेस लेंथ। इसका मतलब ये है कि अगर हम एक लाइन के बारे में बात करें, ये वाली एक लाइन होगी जिसकी क्या है हमारे पास लेंथ होती है, लेकिन दूसरा दे रखा है कि ब्रेथलेस, ब्रेथलेस का मतलब हमारे पास इसकी ब्रेथ जो होती है वो होती है चौड़ाई, चौड़ाई रहित, जिसकी चौड़ाई ना हो और जिसकी लंबाई लंबाई हो। लेंथ का मतलब होता है लंबाई, जिसकी लंबाई तो हो, लाइन क्या होती है जिसकी लंबाई हो लेकिन चौड़ाई रहित हो, चौड़ाई नहीं हो। उसके बाद है थर्ड पॉइंट है the end of line, line का जो एंड है आर पॉइंट। अगर हम बात करें किसी लाइन की, तो लाइन के अगर एंड की बात करें तो एंड पे क्या होते हैं, जैसे पॉइंट होते हैं, जैसे ए बी ये दो पॉइंट हो गए। ऐसे ही कोई और लाइन हो, कोई भी लाइन हमारे पास, जैसे इसके पॉइंट एंड पॉइंट को नाम क्या देते हैं हम सी डी। तो ये लाइन के बारे में ये बताया है कि उसके एंड पे क्या होते हैं आर पॉइंट्स, उस पे क्या होते हैं पॉइंट होते हैं। स्ट्रेट लाइन, एक straight line is a line, एक स्ट्रेट लाइन अगर बात करें हम एक स्ट्रेट लाइन की, बिल्कुल सीधी लाइन के बारे में, अगर एक स्ट्रेट लाइन है।
तो स्ट्रेट लाइन के बारे में बोल रहा है, a straight line which lies evenly with the point on itself. ये अपने खुद के पॉइंटों के साथ क्या होती है, लाई रहती है, मतलब इवनली पॉइंट्स। ये यहाँ पे इसके स्वयं खुद के ही पॉइंट है, ये नहीं कि हमारे पास किसी और रेखा के पॉइंट हो सकते हैं। तो अब इसके बाद नेक्स्ट है, a surface is that which has length and breadth only. जैसे अगर सरफेस की बात करूं मैं, किसी भी वस्तु की अगर सरफेस की बात करूं, जैसे ये है, ये कोई वस्तु है तो इसकी सरफेस, ये वाली इसकी सतह होगी, तो इस पे देखो ये वाली यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो है इसकी ये लेंथ होगी, और यहाँ से लेकर ये वाली जो होगी इसकी ब्रेथ होगी। तो ये बोल रहे हैं कि कोई सरफेस होगी, जैसे मोबाइल की सरफेस होगी या फिर ब्लैक बोर्ड की या फिर हमारे पास कोई ज़मीन की सरफेस होगी, तो उस सरफेस के ऊपर क्या होगा, उसकी लेंथ भी होगी और दूसरा ब्रेथ भी होगी। मतलब लेंथ और ब्रेथ क्या होती है आपको पता ही है, लंबाई और चौड़ाई दोनों होगी। जैसे कोई ऐसी सरफेस है जिसकी लंबाई भी हो और उसकी चौड़ाई भी हो, लेंथ भी हो और उसकी ब्रेथ भी हो। तो यहाँ पे देखो लाइन थी, उस लाइन के अंदर लेंथ लेंथ थी, उसकी ब्रेथ लेस थी, ब्रेथ नहीं थी। उसके बाद है the edge of the surface are line. तो एज की अगर बात करूं मैं, जैसे देखो यहाँ पे, यहाँ पे ये वाला एज और ये वाला एज, अगर यहाँ से दोनों एज को मिलाएं तो ये वाली एक क्या है, एक लाइन है। अगर हमारे पास कोई भी सरफेस है, सरफेस के बारे में, और उसके बाद जो एज को मिलाते हैं, एज होते हैं किनारे, जैसे ये वाली सरफेस है, इसका ये, ये और ये, ये चारों क्या हो गए, इसके एज हो गए। एज बोलते हैं किनारों को, तो किनारे हैं ये। तो किनारे, दो किनारों को अगर मिलाएं तो आपस में जो यहाँ पे ये मिल रही है वो क्या है, एक लाइन है। नेक्स्ट आगे बोल रहे हैं ये the edge of the surface are line. Edge को मिलाने से क्या बनती है, एक लाइन बनती है। लास्ट पॉइंट इसने डेफिनेशन दी है, a plane surface is a surface. Plane surface को कैसी सरफेस होती है, which lies evenly with the straight line on itself. जो अगर प्लेन सरफेस की बात करूं मैं, जो स्ट्रेट लाइन इटसेल्फ, अगर देखो यहाँ पे ये वाली एक प्लेन सरफेस ले लेते हैं, तो यहाँ पे जो अपने आप में क्या है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक एक स्ट्रेट लाइन है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक एक स्ट्रेट लाइन है, तो मतलब प्लेन सरफेस में क्या होगी, स्ट्रेट लाइंस होंगी। उसके बाद डेफिनेशन दी थी यूक्लिड की, कुछ ये डेफिनेशन है। तो यूक्लिड ने अब क्या दिया है हमारे पास, एक्सोम दिए हैं, एक्सोम्स दिए हैं। ये क्या होते हैं, देखो तीन चीजें दी हैं यूक्लिड ने, उन तीनों के बारे में पढ़ना है। तो थिंक, विचार करो, which are equal to the same thing are equal to one another. अगर मान लो दो चीजें हमारे पास, दो वस्तुएं हैं, जैसे ये वाला मार्कर है और ये वाला जो मार्कर है, अगर इसकी कैप लगा दें इसके ऊपर, तो ये दोनों जो मार्कर हमारे पास, ये मार्कर क्या है, इक्वल हैं। अगर विचार करो, ये बोल रहे हैं which are equal to the same thing, अगर दो सेम थिंग है, जैसे ये दो सेम वस्तुएँ हैं, are equal to one another, एक दूसरे की क्या होती हैं, ये इक्वल होती हैं। तो ये बोल रहे हैं कि ये जैसे ये दो सेम वस्तुएँ हैं, एक जैसी हैं, बिल्कुल सेम है, तो ये दोनों क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड एक्सोन क्या दिया इसने, इफ इक्वल आर एडेड, अगर दो इक्वल वस्तुओं को ऐड करते हैं to equal the whole are equal, अगर दो वस्तुओं को इक्वल वस्तुओं को ऐड करें, इन दोनों को ऐड करें, तो ये यहाँ से जो वस्तु बनेगी इक्वल करने से, या जो कंप्लीट वस्तु बनेगी, जैसे यहाँ पे इन दोनों को जोड़ दें तो इन दोनों को जोड़ने के बाद जो कंप्लीट वस्तु बनी है वो इन दोनों की क्या होगी, इक्वल होगी। ये जो दो मार्कर हम जोड़ दें, अगर, अगर जैसे दो लेंथ को जोड़ दें, यहाँ पे दो लेंथ है, इनको अगर जोड़ दें, ये कंप्लीट एक लेंथ बन जाएगी और ये कंप्लीट लेंथ इसके क्या होगी, इक्वल होगी, ये बात बोल रहा है। उसके बाद नेक्स्ट में बोल रहा है if equal are subtracting from equal, अगर इक्वल को इक्वल में से क्या कर दें, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। जैसे मान लो ये लाइन और ये लाइन, जैसे ये मार्कर और ये मार्कर आपस में इक्वल हैं और इन दोनों को आपस में क्या कर दे, सब्ट्रैक्ट, घटा दें, तो देन रिमेनिंग आर इक्वल, और जो बचा हुआ हिस्सा है, अगर कुछ बच भी जाता है, मान लो कोई दो लेंथ ऐसी ले ली, एक थोड़ी बड़ी ले ली, एक छोटी ले ली हमारे पास, तो इन दोनों को अगर आपस में क्या कर दें, माइनस कर दें, माइनस करने के बाद कुछ लाइन का हिस्सा बच जाएगा और वो वाला हिस्सा जो होगा रिमेनिंग आर इक्वल, और जो इनको घटाते वक्त जो होगा, जो घटाते वक्त जो होगा और वो ये जो होगा, ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। तो इसके बारे में बोल रहे हैं। नेक्स्ट है फोर्थ है thing which coincide with one another are equal to one another, अगर कोई एक दूसरे से टकराती हुई विद वन अनदर, एक दूसरे के साथ, आर इक्वल, इक्वल होंगी टू द वन अनदर, एक दूसरे की क्या होंगी, ये इक्वल होंगी। नेक्स्ट है the whole is greater than the part, अगर मान लो ये वाला कंप्लीट एक मार्कर है, कंप्लीट मार्कर है, और इसकी अगर कैप की बात करूँ, ये वाला जो कैप है इसकी, ये बोल रहे हैं अगर वूल इज ग्रेटर, ये वाला कंप्लीट मार्कर है और कंप्लीट मार्कर इज ये दे रखा है greater than the part, part are equal, sorry greater than the part. अगर मार्कर, ये कंप्लीट मार्कर बड़ा होगा किससे, ये पार्ट एक हिस्सा है इसका, तो इस हिस्से से क्या होगा, ये ग्रेटर होगा। ये बोल रहा है वूल इज ग्रेटर, पूरा कंप्लीट जो होगा वो बड़ा होगा किससे, द पार्ट, हिस्से से। थिंक, ये लास्ट एक थिंक और दे रखी है विच आर डबल, जो डबल होगा ऑफ द सेम थिंग, दो सेम वस्तुओं का double are equal to the one another, एक दूसरे के क्या होंगे, बराबर होंगे। जैसे दो मार्करों का डबल कर दें हम, इसका डबल कर दें मार्कर का, तो ये डबल हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, और अगर दो को डबल कर देते हैं हम, ये कंप्लीट जो बनेगा वो इन दो के ही क्या होगा, बराबर होगा, ये बोल रहे हैं। लास्ट दे रखे है think which are heaven of the same thing are equal to one another. एक जो अगर दो वस्तुएँ सेम है तो आपस में क्या होंगी, सेम होंगी, बराबर होंगी, ये बोल रहे हैं। तो ये थी कुछ इसके एग्जाम्स, मतलब इक्वल वस्तुओं को इक्वल होती हैं ना इक्वल वस्तुओं की, ये बड़े कुछ बातें दे रखी हैं। लेकिन लास्ट जो हमारे पास है ये इसका मेन पॉइंट है, ये वाला जो यूक्लिड ने दिया है ये इस फिफ्थ चैप्टर में इम्पोर्टेंट पार्ट है और ये आपको अच्छे से करना है। इसी बेस पे ये क्या है, फिफ्थ चैप्टर कंप्लीट होगा। जैसे देखो पोस्टुलेट्स दे रखे हैं, लास्ट दे रखे हैं पांच, फाइव पोस्टुलेट्स। वे क्या है, ए स्ट्रेट लाइन, एक सीधी रेखा जो होती है, may be drawn from any one to one point to any other point. जैसे एक स्ट्रेट लाइन होती है, अगर स्ट्रेट लाइन की बात करूं मैं, स्ट्रेट लाइन क्या होती है, दो पॉइंटों से मिलकर बनी होती है। द स्ट्रेट लाइन, एक सीधी line, may be drawn from, may be draw की जाती है from any two point, any point and any other point, दो अलग-अलग पॉइंटों से, जैसे ए और ये बी पॉइंट है, इन दो पॉइंटों से मिलकर क्या होगी, एक स्ट्रेट लाइन बनती है। उसके बाद नेक्स्ट पोस्टुलेट में ये कह रहे हैं, तो ये बात तो सत्य है, लेकिन ये क्या है, इसने पोस्टुलेट में बताई है, इसका यूज कैसे होगा वो क्वेश्चनों में लेके चलेंगे। वैसे एक बार आपको इनको याद करना है कि पहला पोस्टुलेट क्या है, और जैसे ही आपके पास क्वेश्चन आएगा उसमें ये बोला जाएगा कि फर्स्ट पोस्टुलेट लिखो, तो फर्स्ट पोस्टुलेट अगर आपको याद होगा तो आप लिख दोगे और उसका कुछ एग्जाम्पल दे दोगे। उसके बाद सेकंड है postulate, a terminate line can be produce indefinitely. मतलब अगर देखो ये वाली जो लाइन है टर्मिनेट लाइन होती है, और जो क्लोज बिल्कुल जो स्ट्रेट लाइन अगर क्लोज की बात करूं उनकी बाहर एरो होता है, और आजकल का जो ज़माना है उसमें लाइंस को ऐसे ही छोड़ देते हैं, जैसे ये छोड़ दिया हमने। और पहले क्या था, इनको स्ट्रेट, स्ट्रेट लाइन दे रखी थी, उसको क्या करते थे, ऐसे एरो लगा करके बंद कर देते थे कि मतलब यहाँ तक ही ये लाइन है। लेकिन आजकल जो है वो सिंपल ऐसे छोड़ देते हैं एक लाइन को, तो ये टर्मिनेट लाइन होती है। तो आजकल हम टर्मिनेट लाइन बनाते हैं, इनको हम किसी भी तरफ बढ़ा सकते हैं, इनफाइनाइट तक हम कहीं भी बढ़ा सकते हैं। ये होती हैं टर्मिनेट लाइन, जैसे ए और बी दो पॉइंट हो गए इसके, लेकिन ये टर्मिनेट लाइन होती हैं, इनको कहीं भी किसी भी तरफ बढ़ा सकते हैं हम, तो ये होती हैं टर्मिनेट लाइन। उसके बाद है लास्ट थर्ड पोस्टुलेट है, a circle can be drawn, एक सर्कल बनाया जा सकता है विद एनी सेंटर। कोई भी अगर सर्कल बनाते हैं हम, सर्कल बनाने के लिए सबसे पहले उसका सेंटर होना बहुत ज़रूरी है, सेंटर होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे हम प्रकार की नोक रखा, रखते हैं वो वाला सेंटर ज़रूरी है। केंद्र जो होता है वो ज़रूरी होता है। अगर केंद्र होगा तो उसके साथ कुछ क्या होनी चाहिए, एनी रेडियस, प्रकार को कुछ खोलना पड़ता है, हमें कुछ रेडियस लेनी पड़ती है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने प्रकार को खोला है तो ये इसकी क्या होगी, रेडियस। तो सर्कल बनाते वक्त किन चीज़ों की जरूरत होती है, एक तो केंद्र होना चाहिए, सेंटर होना चाहिए, दूसरा रेडियस होनी चाहिए। बिना रेडियस और बिना केंद्र के कोई भी सर्कल नहीं बन सकता। तो ये सर्कल के बारे में है कि उसका एक केंद्र होना चाहिए और दूसरा कुछ रेडियस हमने मानी हुई होनी चाहिए। रेडियस क्या होती है, जो हमने प्रकार को खोल लिया वही उसकी क्या होती है, रेडियस होती है, वो होनी चाहिए, जिससे हम क्या कर सकते हैं, इसको सर्कल को ड्रा कर सकते हैं। नेक्स्ट है ऑल राइट एंगल्स, सभी जो राइट एंगल है 90 डिग्री के जो कोण होते हैं are equal to one another, एक दूसरे के क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। जैसे 90 इज इक्वल टू में 90 डिग्री है, तो मतलब 90 डिग्री के कोण आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। नेक्स्ट पोस्टुलेट में ये दे रखा है। तो लास्ट पोस्टुलेट है जो इसका यूजेबल भी है और वैसे तो ये सारे ही यूजेबल थे। तो इफ ए स्ट्रेट लाइन, अगर एक स्ट्रेट लाइन है falling on the two straight line, अगर दो स्ट्रेट लाइनों पे कोई एक स्ट्रेट लाइन फॉलिंग करते हैं, हम गिर डालते हैं, जैसे दो स्ट्रेट लाइन होगी हमारे पास, उनके ऊपर एक स्ट्रेट लाइन डाल दी हमने, कैसी भी डाल दी, सीधी डाल दी या सीधी थोड़ी तिरछी डाल दी, हमने ये स्ट्रेट लाइन डाल दी। और makes the interior angle on the same side, अगर मान लो ये दोनों इस तरफ जा रही हैं, ये लाइनें इस तरफ जा रही हैं और इनका इंटीरियर एंगल मतलब आंतरिक कोण, अगर मान लो हमने ये दो आंतरिक कोण ले लिए, makes the interior angle, interior होते हैं अंदर के कोण। जैसे अगर एक आकृति की बात करूं, अगर यहाँ से ये, ये वाले जो कोण होते हैं ये इंटीरियर होते हैं, मतलब आकृति के अंदर होते हैं, और ये वाले जो कोण होते हैं अगर ये बाहर ये बात करें तो ये एग्जिस्टर एंगल होते हैं। तो इंटीरियर एंगल तो ये हो गए, अगर बाहर की बात करूं तो ये अगर बाहर की तरफ मिलाए होते तो ये होते हैं एग्जिटर एंगल, लेकिन बोल रहे हैं कैसे, interior angle of the same side, दोनों एक ही तरफ बनाए हैं, देखो ना कि इस साइड, दोनों सेम साइड एक ही तरफ बनाए हैं। Same side of it taken, अगर हम इसको लेते हैं टुगेदर एक साथ, less than two right angle, तो देखो ये वाला जैसे वन एंगल और टू एंगल है, अगर इन दोनों का जोड़ करें तो ये लेस देन होंगे किससे, 180 से, क्योंकि टू राइट एंगल बोल रहे हैं, दो नब्बे डिग्री के कोणों से लेस होते हैं, तो मतलब क्या हो जाएगा, इन टोटल कितना होता है 180, तो एंगल 1 और 2 का जो जोड़ होगा वो किससे लेस होगा, लेस देन 180 से होगा। Then the two straight line, अगर दो straight line if produce indefinitely.
Meet on that side on which, देखो अब इसके अंदर भी एक कंडीशन है, ये नहीं है कि आप ऐसी एक लाइन लो, एक लाइन ऐसी ले ली हमने और एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे काट रही है तो आप इस तरफ वाले एंगल ले लो ना, ये इस तरफ वाले की बात नहीं कर रहे, ये कर रहे हैं जिस तरफ the straight line, two straight line are produce indefinitely, अगर उनको प्रोड्यूस किया जाता है मीट ऑन दैट साइड, अगर वो मिलती हुई नजर आती हैं, देखो इस साइड वाली तो क्या है मिल जाएंगी, और ये वाली जो है अगर ऐसे जा रही है तो ये क्या होंगी, ये एक दूसरे से नहीं मिलेंगी। जिस साइड वो मिलती हैं meet on that side on which the sum of angle, इस साइड की बात कर रहे हैं, इस साइड के दो एंगलों का जोड़ जो होगा sum of less than two right angle, इनका जो जोड़ होगा वो 180 से कम होगा, इनका तो क्या पता 180 से ज़्यादा हो जाए। इसके बारे में नहीं बोल रहे, ये बोल रहे हैं जिस साइड से ये मिल रही हैं उस साइड की बात कर रहे हैं। तो ये आपके पास थे फाइव पोस्टुलेट। एक बार ये फाइव पोस्टुलेट, डेफिनेशन, एक्सोन आपको यही याद करने हैं, उसके बाद ये फिफ्थ चैप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो आशा है कि आपको अच्छे से समझ में आए होंगे और धन्यवाद।